माक्स का इस्ट्रेस, स्लेबस खतम करने का इस्ट्रेस और दुनिया भर का इस्ट्रेस मेरे सरपह है भाईया और लोग कहते हैं कि भाईया स्ट्रेस मत लो पर तुम्हारे भाईया तुमको कह रहे हैं स्ट्रेस लो भाईया थोड़ा विश्तार मैं समझाओ अब क्या चीज बोलना चाहरे हो तो देखो यार एक छोटे से एक्जामपल से तुमको ये चीज समझाओंगा मान लो मैंने तुम्हें कहा कि तुमको 10 लेसन 10 दिन के अंदर याद करना है तुम अपने घर जाओगे तुम कहोगे एक दिन में एक ही लेसन तो याद करना है मैं आराम से याद करके भाईया को बता दूँगा अब मैंने तुम्हें कहा कि तुम्हें वही काम क्या करना है तुमको 10 लेसन 5 दिन के अंदर याद करना है अब यहाँ पर क्या हुआ एक छोटी चीजी समझो, पहले और दूसरे केस में क्या हुआ पहले केस में तुमको 10 लेसन 10 दिन के अंदर याद करके लाने थे तो तुम्हारा जो stress level था वो बहुत बहुत कम था ठीक तुम्हें stress ही नहीं था कोई, तुमने कहा यार 10 लेसन 10 दिन में याद पनने हैं, रोज का एक लेसन मुझे याद करना है और मैं 10 दिन के अंदर 10 लेसन कर लूँगा, stress भी कम था, performance भी कम आई अब मैंने तुम्हें कहा कि तुमको 10 लेसन 5 दिन के अंदर याद करने हैं, तो यहाँ पर क्या हुआ, तुम्हारा stress level थोड़ा सा बढ़ा, क्योंकि अब तुम्हें रोज के 2 लेसन याद करने थे अब यहाँ पर तुम्हारा stress level बहुत बढ़ गया, stress मतलब अती हो गया यहाँ ठीक है, जब stress अती हो जाता है, तो performance 0 हो जाती है, और कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा, तो 10 लेसन को एक दिन में याद कर ले कहने का मतलब यह है, कि stress होना जरूरी है, up to a limit, ठीक है, एक limit के अंदर अगर आपके पास stress है, आपको दिक्कते आ रही है, that is good अगर stress होगा, stress बड़ेगा, तो आपकी performance भी बड़ेगी, पर up to a limit, एक limit के बाद वो ही stress आपको नीचे गिरा देगा, और एक limit तक वो ही stress आपको उपर लेके जा रहा होगा, तो यह चीज को समझो, इसलिए मैं कहरा हूँ stress लो, पर अती मत करो, बाकि वीडियो अगरा अच चलो चलो, बाई बाेगे, बाई बाेगे, जो ही जそう, बाई बाई बाईा, एक फखकता सर लेगा हूँ सेका हो नीचे से घत사 है, जो परसिए से बाईका होँ sitä हा लेका शालो, आपके से चलो, आका हुँई है, रहाई बाई बाईे, पा gymn